Hello friends, आप सब कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। मैं हूं Gulfra Alam और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel KGN medicine teach. चलिए आज हम लोग ऐसी मेडिसिन के बारे में जानेंगे जो अति आवश्यक हो जाता है लेना जब हमारे शरीर में कुछ ऐसी समस्या होती है। फ्रेंड्स, आज हम लोग metronidazole tablet के बारे में जानेंगे, इसका कार्य क्या है, इसका क्या क्या उपयोग होता है, साइड साथ ही इसका साइड इफेक्ट क्या क्या रहते हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या क्या होते हैं, यानी किन किन पेशेंट को ये मेडिसिन नहीं लेना चाहिए। और और वीडियो के अंत में जानेंगे जो अल्कोहल का सेवन किया हो, अगर वह ये मेडिसिन का उपयोग करते हैं तो उसको क्या दुष्प्रभाव पड़ सकता है। वीडियो में बना रहने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स। Metronidazole एक antiprotozoal तथा amoebicide ड्रग होता है और ये Nitro imidazole ग्रुप की मेडिसिन होता है। यह एक प्रकार के एंटीबायोटिक और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में इसका उपयोग किया जाता है। चलिए सबसे पहले इसके ब्रांड नेम के बारे में जान लेते हैं कि ये कौन कौन से ब्रांड में मार्केट में अवेलेबल होते हैं। फ्रेंड्स, इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम है जैसे Flagyl हो गया, Metro, Metrogyl तथा एल्डाजोल, और इसके जेनरिक नेम metronidazole के नाम से भी मेडिकल शॉप में अवेलेबल होता है। जेनरिक मेडिसिन ही लेना चाहिए जिसमें पैसे भी कम लगते हैं और शरीर को नुकसान भी कम होता है। Metrogyl 200 mg tablet तथा 400 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। Metronidazole सस्पेंशन तथा इंजेक्शन फॉर्म में भी मिल जाते हैं। अगर ब्रांड नेम से ये आपको मेडिकल शॉप में नहीं मिलता तो इसकी जो जेनरिक नेम है metronidazole, इसके नाम से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। चलिए अब इसके यूजेस के बारे में जान लेते हैं। इसका यूज़ कब किया जाता है। यह एक मल्टीपल यूजेस की मेडिसिन है। इसका जो पहला यूज़ है वो एमोबियासिस है, पेट में होता है। एमोबियासिस एक प्रकार के इन्फेक्शन होता है जिसमें व्यक्ति को डायरिया, लूज मोशन बार बार होते रहता है, साथ ही पेट में दर्द, मरोड़, ये सब समस्या पेशेंट को होता है। और इसका जो दूसरा यूज़ है वो बैक्टीरियल वेजाइनोसिस में होता है, यानी अगर किसी महिला को व्हाइट या ग्रे कलर का वेजाइनल डिस्चार्ज रहता है, साथ ही पेशाब में जलन होता है, उस टाइम इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। महिला की और एक बीमारी होती है जिसको ट्राइकोमोनियासिस कहते हैं। यह भी एक वेजाइनल डिजीज है, जननांगों की बीमारी है जिसमें महिला के जननांगों में इचिंग, रेडनेस रहना तथा व्हाइट डिस्चार्ज होता है। डॉक्टर उस टाइम भी इस मेडिसिन का प्रिस्क्राइब करते हैं या इस मेडिसिन को देते हैं। इन्फ्लामेटरी डिजीज नाम की भी एक बीमारी होती है, इसमें भी इसका उपयोग किया जाता है जिसमें महिला के गर्भाशय, फैलोपियन ट्यूब या जननांगों में इन्फेक्शन हो जाता है, उस टाइम भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति या महिला है जिसको इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन हो गया हो, लंग्स में इन्फेक्शन हो गया हो, जिसमें पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा खांसी होती है तथा चेस्ट में दर्द होता है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम की भी समस्या होती है, उस टाइम भी इसका उपयोग किया जाता है या डॉक्टर उस टाइम भी इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं। फ्रेंड्स, कई बार देखा गया है कि ब्रेन इन्फेक्शन में भी इस मेडिसिन का डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है और साथ ही माउथ इन्फेक्शन या मसूड़े में इन्फेक्शन हो गया हो, मसूड़े में सूजन आ गया हो और स्किन इन्फेक्शन में भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे जिसको पता था कि ये मेडिसिन सिर्फ डिसेंट्री, डायरिया, लूज मोशन या इंटेस्टाइन इन्फेक्शन में ही इसका उपयोग किया जाता है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। इस मेडिसिन का उपयोग मल्टीपल डिजीज़ के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, यानी एक से अधिक रोगों में इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, मैंने जो इस मेडिसिन का यूज़ बताया है, हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अदर कंडीशन में भी इसका यूज़ करें। चलिए अब इसके डोजेस के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, दवाई की जो डोज होती है वह मरीज का उम्र, मरीज का वजन, पहले से किसी भी प्रकार की बीमारी है क्या, उस हिसाब से डॉक्टर डोज को घटा बढ़ा कर देते हैं या अलग अलग डोज हो सकते हैं। इसका जो जनरली डोज है चाइल्ड में तीस किल तीस मिलीग्राम से पचास मिलीग्राम प्रति किलोग्राम प्रतिदिन के हिसाब से दिया जाता है। डिसेंट्री या लूज मोशन में ये डोज है। और अडल्ट व्यक्ति में इसका जो डोज रहती है वो 400 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में दो बार या तीन बार। और अगर कोई वृद्धावस्था के मरीज है, उसे डिसेंट्री हो रही हो, लूज मोशन हो रही हो, तो दिन में दो टैबलेट 400 मिलीग्राम की दिया जाता है। खाना खाने के बाद पाँच से सात दिन तक ये टैबलेट दिया जाता है। अगर कोई महिला है और उसे वेजाइनोसिस की समस्या होती है तो उस उसे भी सेम डोज ही लेनी होती है। डोज हमेशा पेशेंट के सिवियरिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि पेशेंट की हालत कितना क्रिटिकल है, उस हिसाब से डोज डॉक्टर द्वारा कैलकुलेट करके ही दिया जाता है। फ्रेंड्स, चलिए अब इसके साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। ये जो metronidazole tablet है, इनके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं जैसे नौसिया, वोमिटिंग होना, दस्त लगना। ये जो मेडिसिन है कई बार दस्त को कंट्रोल करने के लिए दिया जाता है, लेकिन कई बार इसके अपोजिट कार्य करते हैं, यानी दस्त और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा ड्राइनेस रहना, मेटेलिक टेस्ट रहना, डिजीनेस रहना, ये सब कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा भी अगर कोई आपको साइड इफेक्ट देखने को मिले तो डॉक्टर या नज़दीकी हॉस्पिटल में संपर्क जरूर करें। चलिए अब इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में जान लेते हैं। ये जो metronidazole tablet है, इनके क्या क्या कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, यानी किन किन पेशेंट को ये मेडिसिन का उपयोग नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, जो ऐसे व्यक्ति जो मेंटल डिसऑर्डर की बीमारी है, प्रेगनेंसी में इसका उपयोग नहीं किया जाता है, और जो माताएं बच्चे को दूध पिलाती है वो भी बिना डॉक्टर के सलाह के इसका प्रयोग ना करें। लीवर किडनी की अगर सीवियर बीमारी है किसी पेशेंट को तो ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही इसका प्रयोग करें। अगर कोई व्यक्ति अल्कोहल का सेवन किया है या क्रॉनिक अल्कोहलिक है तो वह भी इस मेडिसिन का उपयोग ना करें। अगर कोई व्यक्ति है जो अल्कोहल का सेवन किया हुआ है और ये दवा वह ले वह खा लेते हैं तो उसको बहुत ही ज़्यादा उल्टी, हार्ट रेट बढ़ जाएगा, श्वसन समस्या और साथ ही उल्टी के साथ ब्लड भी आ सकता है। इसलिए अगर जो अगर कोई व्यक्ति या पेशेंट है जो पहले से अल्कोहल का सेवन किया हुआ है तो वह इस मेडिसिन का उपयोग ना करें। ये जो metronidazole की टैबलेट होती है ये बहुत ही कड़वा होती है, कभी भी इसको चबा कर ना खाएं, अन्यथा आपको वोमिटिंग हो सकती है। इसको पानी के साथ निगल जाएं। फ्रेंड्स, कोई भी मेडिसिन का प्रयोग में लाने से पहले डॉक्टर की सलाह आवश्यक लें ताकि वो आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। आशा करता हूं कि आपको इस मेडिसिन के बारे में काफ़ी जानकारी मिल गया हो। अगर जानकारी पसंद आया हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी प्रकार के मेडिसिन रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, take care all my dear friends.